नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि अगर आप National Scholarship Portal में आप अपना एप्लीकेशन नंबर अगर भूल गए या फिर पासवर्ड आपको नहीं पता, उसका जो भी ओल्ड मोबाइल नंबर था वो अगर बंद हो गया, खो गया, तो कैसे आप फिर से अगर रिन्यूअल करना चाहते हैं या फिर लॉगिन भी करना चाह रहे हैं और आपको अपना पासवर्ड नहीं पता, एप्लीकेशन आईडी नहीं पता और जो भी मोबाइल नंबर पहले डाले थे ओल्ड मोबाइल नंबर वो बंद हो गया, खो गया या फिर ओटीपी नहीं आ रहा, इस केस में आप नया मोबाइल नंबर कैसे ऐड करके आप अपना एप्लीकेशन आईडी भी अगर भूल गए हैं तो मैं आप लोग को पूरी जानकारी इस वीडियो में बताऊंगा। एप्लीकेशन आईडी ला के पासवर्ड को रिकवर करके मोबाइल नंबर चेंज का भी प्रोसेस बताऊंगा, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर चैनल पे पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि कोई भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगा Scholarship रिलेटेड तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और, और इस चैनल पे आपको हमेशा एडुकेशनल और Scholarship रिलेटेड वीडियो मिलता रहेगा, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोग को बताऊंगा कि अगर आप फ्रेश या फिर रिन्यूअल करना चाहते हैं, ठीक है, रिन्यूअल का ही इतना दिक्कत हो रहा है क्योंकि रिन्यूअल करना चाह रहा है और पुराना जो यूज़र आईडी है मतलब एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड उसको नहीं मालूम है, ठीक है। तो मैं आपको पहले अपना जो भी एप्लीकेशन आईडी, हमको भी यहाँ पर जो भी एप्लीकेशन आईडी है पासवर्ड है उसको हम हटा देते हैं। मेरे पास भी कुछ नहीं है, मैं रिन्यूअल करना चाहता हूँ और मेरा ना ही एप्लीकेशन आईडी है मेरे पास, ना पासवर्ड है, ना पुराना मोबाइल नंबर है, कुछ नहीं है। अब हम कैसे क्या करेंगे जो कि हमको एप्लीकेशन आईडी भी मिलेगा, पासवर्ड भी मिलेगा और जो मेरा नया मोबाइल नंबर अभी मेरे पास है उसको हम कैसे अपडेट करेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को अभी स्टार्ट कर देते हैं। अभी आपको क्या करना, अपना कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना। तो अपना मोबाइल का एक कोई ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए, कंप्यूटर का ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए, जहां आपको सुविधा है उसको आप ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपको लिखना अपने ब्राउज़र पे रोजगार डॉट ऑनलाइन, ठीक है। आप देख लीजिए जो भी मैं लिख रहा हूँ सही सही स्पेलिंग देख लीजिए, रोजगार डॉट ऑनलाइन। इस वेबसाइट में scholarship updates, latest board exam result, educational information मिलेगा और इसमें रिकवरी, पासवर्ड रिकवर करने का nsp का स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताया हुआ, लिंक दिया हुआ, इसलिए मैं आप लोगों को इससे बता रहा हूँ। तो आपको अपने मोबाइल का ब्राउज़र पे लिखना है रोजगार डॉट ऑनलाइन और लिख के आपको इंटर करना है। इंटर करने के बाद ये वाला वेबसाइट ओपन होगा, आप लोग देख सकते हैं इसका लोगो रोजगार डॉट ऑनलाइन। नोटिफिकेशन अलाउ का ऑप्शन आएगा, गेट न्यू नोटिफिकेशन, उसको आप येस कर दीजिएगा ताकि कोई भी नया पोस्ट आएगा Scholarship रिलेटेड तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। अभी आप अगर मोबाइल से ओपन कर रहे हैं तो लेफ्ट साइड में थ्री डॉट मिलेगा, वहाँ पर आपको Scholarship मिलेगा, Scholarship में National Scholarship, तो थ्री डॉट में आप मोबाइल पे अगर है तो National Scholarship में चले जाएंगे, कंप्यूटर पे अगर है तो Scholarship National Scholarship में आपको जाना है, क्योंकि हम लोग अभी National Scholarship का पासवर्ड को रिकवर करेंगे। और इस वेबसाइट में आपको Scholarship related, national scholarship related काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। जैसे how to edit NSP scholarship, अगर आप फाइनल सबमिट करने के बाद भी अगर एडिट करना चाहते हैं या फिर फाइनल सबमिट नहीं किए एडिट करना चाहते हैं, उसका भी डिटेल्स में बताया हुआ, बोनाफाइड सर्टिफिकेट के बारे में बताया हुआ, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं आके। मेरिट लिस्ट उन्नीस बीस का आया हुआ, इस सबको भी आप लोग देख सकते हैं। फिलहाल मैं आप लोग को इस पोस्ट के बारे में बताने वाला हूँ जिसमें फॉरगेट Application id Password आप कैसे करेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पर अपना nsp का स्टेटस को भी चेक कर सकते हैं। How to check NSP scholarship status, इसमें एप्लीकेशन नंबर और आप अकाउंट नंबर से डायरेक्ट चेक कर सकते हैं। आप अपना अकाउंट नंबर डाल के यहाँ से चेक कर सकते हैं कहाँ पर पेमेंट है। अभी हमको जाना है इस पोस्ट में, national scholarship portal, forget application ID, recover password and update mobile number, ठीक है। इस पोस्ट में हमको जाना, तो इस पोस्ट को हम ओके करते हैं। जैसे आप ओके करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। आप लोग स्टेप बाय स्टेप देख लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरे पास अभी कुछ भी नहीं है, एप्लीकेशन आईडी भी नहीं है, पासवर्ड भी नहीं है, मोबाइल नंबर भी बंद हो गया। तो सबसे पहले हमको अपना एप्लीकेशन आईडी को लेना। तो आप कौन सा सेशन में रजिस्ट्रेशन किए थे, बीस इक्कीस में किए थे, अभी अगर रजिस्ट्रेशन किए थे नया नया भूल गए, या फिर आप उन्नीस बीस सेशन पिछले बार रजिस्ट्रेशन किए थे और आपको अपना पासवर्ड रिकवर करना, या फिर आप सेशन अठारह उन्नीस में रजिस्ट्रेशन किए थे, तो जो भी सेशन में आप रजिस्ट्रेशन किए तो उसमें जाएंगे और आप अपना एप्लीकेशन आईडी को प्राप्त करेंगे। कैसे देख सकते हैं, यहाँ पर उन्नीस बीस सेशन में रजिस्ट्रेशन अगर किए थे और अभी रिन्यूअल करना चाहते हैं तो उन्नीस बीस में क्लिक करेंगे तो आपको इसी तरह का बैंक अकाउंट नंबर और मोबाइल नंबर आएगा, ठीक है। तो आप अपना यहाँ पर यहाँ पर जो है इसको देख लेंगे आपका सेशन, तो आपका सेशन यहाँ पर होना चाहिए। अगर आप उन्नीस बीस में रजिस्ट्रेशन किए थे स्कॉलरशिप के लिए और एप्लीकेशन आईडी प्राप्त करना चाहते हैं तो उन्नीस बीस में ही जाएंगे, ऐसा नहीं है इसमें चले जाएंगे, ठीक है। तो मैं बीस इक्कीस में जा रहा हूँ क्योंकि हम आप लोग को एग्जाम्पल के लिए बता दे रहे हैं। उसके बाद आपको सर्च बाय अकाउंट नंबर का ऑप्शन आएगा और मोबाइल नंबर का, तो आपको मोबाइल नंबर पे भेज दिया जाएगा एप्लीकेशन आईडी। तो हमको उससे नहीं जाना, हमको अकाउंट नंबर से जाना है क्योंकि अकाउंट नंबर में अभी एप्लीकेशन आईडी दिखेगा। तो आपको अपना सिर्फ अकाउंट नंबर को पुट करना है, जो भी आपका बैंक अकाउंट नंबर है। तो ये तो याद होगा ही, तो मैं अपना यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर को पुट कर देता हूँ। बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पर पुट कर दिया। उसके बाद इस कैप्चा को यहाँ पर आपको फिल करना ही पड़ेगा। इस कैप्चा को फिल करने के बाद कैप्चा गलत आएगा, अगर समझ में नहीं आएगा तो यहाँ से रिफ्रेश कर सकते हैं, नया नया कैप्चा आएगा। उसके बाद चेक एप्लीकेशन आईडी करेंगे। जैसे आप चेक एप्लीकेशन आईडी करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं एप्लीकेशन आईडी शो हो जाएगा। तो पहले हमको अपना एप्लीकेशन आईडी को ले लेना है क्योंकि मेरे पास ना एप्लीकेशन आईडी था ना ही कुछ था, तो एप्लीकेशन आईडी ले लिया। तो फिर हम इस वेबसाइट में आएंगे, जो वेबसाइट बताएं रोजगार डॉट ऑनलाइन, और यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं अभी एप्लीकेशन आईडी मिल गया। अभी हमको यहाँ पर पासवर्ड चाहिए, तो पासवर्ड के लिए मेरा मोबाइल पे ओटीपी जाएगा। तो सबसे पहले हमको अभी मोबाइल यहाँ पर अपडेट करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले हमको अभी एप्लीकेशन आईडी हमको मिल गया। उसके बाद सेकंड स्टेज आप लोग का होगा, मोबाइल को अपडेट करेंगे। नया मोबाइल नंबर मेरे पास जो है उसको अपडेट करेंगे, तब मेरा मोबाइल पे ओटीपी आएगा। हमको अपना एप्लीकेशन आईडी मिल गया, अभी मोबाइल नंबर को हम अपडेट करेंगे। तो मोबाइल नंबर को अपडेट करने के लिए यहाँ पर हम लोग जाएंगे। अगर हम पिछले साल 19-20 सेशन में रिन्यूअल किए थे तो इस जगह पे क्लिक करेंगे। अगर 20-21 के लिए अभी कर रहे हैं तो इस जगह पे क्लिक करेंगे, ठीक है। देख लेंगे, अगर आप गलती से आप इधर उधर क्लिक कर दिए तो दोबारा आकर दूसरे पे आप लोग अपडेट कर सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर हमको अभी बीस से बीस इक्कीस सेशन है मेरा, तो हम बीस इक्कीस सेशन में आ गए। इस फॉर्म को आपको फिलअप करना है, इसी में आपका मोबाइल नंबर अपडेट हो जाएगा बिना ओटीपी का। कंटिन्यू करेंगे, देख सकते हैं आपके सामने इस तरह का update applicant mobile number, application ID और एप्लीकेशन नाम शो करेगा। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन आएगा new mobile number and confirm mobile number. तो आपको अपना जो नया मोबाइल नंबर जो आपके पास है, जिसको जिस मोबाइल नंबर को अभी आप अपडेट करना चाहते हैं, उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर फिल करेंगे। दोन, दोनों जगह पर कंफर्म मोबाइल नंबर करेंगे, उसके बाद सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद आपका जो नया मोबाइल नंबर आप जो डाले अभी, उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल करना। ओटीपी को फिल करने के बाद जैसे आप कंफर्म करेंगे, यहाँ पर इस तरह का नोटिफिकेशन शो होगा, मोबाइल नंबर, एप्लीकेशन आईडी, ये मोबाइल नंबर अपडेट हो चुका है, ठीक है। जैसे मोबाइल नंबर अपडेट हो जाएगा, मोबाइल नंबर अपडेट होने हो जाने के बाद मतलब आपका जो पुराना एप्लीकेशन आईडी था 2019-20 या फिर जो भी सेशन का, उस, उस एप्लीकेशन आईडी पे नया नंबर अपडेट हो गया। अभी आपको फिर से इस वेबसाइट पे आना है और इस वेबसाइट पे आपको खोजना है गेट न्यू पासवर्ड। मतलब अभी अगर आप पासवर्ड को रिकवर करेंगे तो आपका जो पुराना मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी आएगा, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग एप्लीकेशन आईडी को फिल करेंगे फॉरगेट में जाके और इस कैप्चा को यहाँ पर डाल के नेक्स्ट करेंगे। अब जैसे फॉरगेट एप्लीकेशन किए और एप्लीकेशन आईडी डालें और कैप्चा को डालें तो नेक्स्ट करेंगे तो आपका जो ओटीपी आएगा वो अभी नया मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। मतलब जो नया नंबर अभी डाले उस पर आपको अभी ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल करना और वेरीफाई करना। तो जैसे आप वेरीफाई कर देंगे तो देख सकते हैं password password send to student mobile number, मतलब आपका जो नया अभी मोबाइल नंबर डाले उस नंबर पे आपको पासवर्ड भेज दिया गया। तो आपका पासवर्ड अभी क्या है, उस पास अगर मैसेज नहीं भी आया तो कोई दिक्कत नहीं, रिन्यूअल पे आप जाएंगे, आप अपने एप्लीकेशन आईडी को टाइप करेंगे। एप्लीकेशन आईडी टाइप करने के बाद आप पासवर्ड टाइप करेंगे, अपना डेट ऑफ बर्थ ही आपका पासवर्ड होगा। जैसे जीरो वन स्लैश देना, फिर जीरो वन, फिर एक बार स्लैश देना, उसके बाद 2001, 2002, 3 जो भी है उसको डालना है। मोबाइल पे भी अगर आपका मैसेज आएगा तो यही पासवर्ड आएगा।
इसको आपको पहले डालना है। डालने के बाद उसके बाद जैसे आप लॉगिन करेंगे इस कैप्चा को यहाँ पर आपको फिर से फिल करना है। कैप्चा को फिल करने के बाद जैसे आप लॉगिन करेंगे तो आपका प्रोफाइल लॉगिन हो जाएगा। फिर आप इधर से चेंज पासवर्ड में आप अपना पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं। ठीक है, ये था प्रोसेस आपको सारा लॉगिन रिलेटेड, कैसे एप्लीकेशन आईडी फॉरगेट करेंगे, कैसे प्राप्त करेंगे, कैसे रिकवर पासवर्ड करेंगे, कैसे मोबाइल नंबर अपडेट करेंगे। कोई भी दिक्कत है तो कमेंट कीजिए। वीडियो अगर अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए, फ्रेंड को शेयर भी कर दीजिए और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए इस प्रकार का ऑनलाइन स्कॉलरशिप रिलेटेड वीडियो हमेशा पाने के लिए। चलिए मिलते हैं अब दूसरे वीडियो पे।